जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज है आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी की तिथि, जिसको कि गरुड़ शयन द्वादशी भी कहा जाता है। और आज है प्रभु Jagannath ji ka Adhar Pana नीति। इसको अधरपणा क्यों कहते हैं और ये क्या नीति है और ये नीति क्यों की जाती है, इसके बारे में आज हम आपको विस्तृत जानकारी देंगे। हम सब जानते हैं कि जगन्नाथ जी नौ दिन की रथ यात्रा में अपने गुंडीचा मंदिर जो जन्म वेदी है वहाँ पर जाते हैं और रथ में बैठ के जाते हैं अपने भाई और बहन के साथ। तो ये जो नौ दिन की प्रक्रिया होती है और उसके बाद की जो तीन दिन की प्रक्रिया होती है, जब जगन्नाथ जी रथ पर रहते हैं और रथ का उपयोग होता है, उसमें प्रभु के सहचर और सहचरी और भी होते हैं, जो जगन्नाथ जी के रथ पर भी हैं, बलभद्र देव के रथ पर भी हैं और देवी सुभद्रा माँ के रथ पर भी हैं। और वो हैं उनके सहचर सहचरी जो हैं देव, दानव, किन्नर, नर, यक्ष और भी बहुत सारे जो अशरीरी हैं, वो भी रथ यात्रा में भगवान जी के साथ गमन करते हैं गुंडीचा मंदिर को और वापस भी आते हैं। तो जब रथ यात्रा समापन होने की होती है, ये जो सहचर और सहचरी होती है वो बहुत अशांत हो जाते हैं, क्योंकि उनको प्रभु को छोड़ के जाना पड़ेगा और किसी को भी अपने प्रभु को छोड़ के जाने को अच्छा नहीं लगता और वो बहुत अशांत हो जाते हैं। और उन्हीं को शांत करने के लिए ही अधरपणा की व्यवस्था की गई है, ताकि वो शांत चित्त में वापस जाएं और फिर से अगले साल रथ यात्रा में फिर से रथ में सहचर या फिर सहचरी बनने के लिए वापस आएं। तो ये है अधरपणा की नीति का मुख्य विशेषत्व कि जो भगवान के सहचर और सहचरी होते हैं रथ यात्रा में, उनको तृप्त करने के लिए, उनको शांत करने के लिए ये अधरपणा का व्यवस्था किया गया है। लेकिन इसको अधरपणा क्यों कहा जाता है, किस वजह से इसको अधरपणा कहा जाता है? अधर का जो अर्थ है उसका अर्थ है होंठ, मतलब लिप। और इस पन्ने को बनाने के लिए जो स्वतंत्र मिट्टी के पॉट का यूज़ होता है, अभी आप देख सकते हैं इस चित्र में, वो बिल्कुल होंठ तक आते हैं। जो प्रभु तीनों देवी देवता हैं उनके होंठ तक वो आते हैं। एक बड़ा होता है और दो छोटे होते हैं। इस तरीके से तीन, अ, मिट्टी के पॉट रखे जाते हैं लंबा, और उसी में ये पन्ना बना के दिया जाता है। तो क्योंकि ये अधर तक आता है, ये जो मिट्टी की हांडी होती है ये अधर तक आता है, इसकी वजह से इसका नाम है अधर पन्ना। और ये अधर पन्ना, जैसा मैंने कहा कि जो भी भगवान के सहचर सहचरी हैं, अशरीरी हैं, उनके लिए होता है। और ये जो मिट्टी के पॉट आप देख रहे हैं, ये कच्चे मिट्टी का है, अर्थात इसको पकाया नहीं जाता। जब कुम्हार कोई भी मिट्टी के बर्तन बनाते हैं उसको भट्टी में पकाते हैं, लेकिन ये मिट्टी के बर्तन कच्चे होते हैं। और ये इस पर्व की खासियत होती है कि कच्चे मिट्टी के बर्तन में पन्ना बनाया जाता है। ये पन्ना बनाने के लिए सिंहद्वार के पास जो छावनी मठ है वहाँ के सामने कुआं है, वहाँ से पानी का उपयोग होता है। और जो पानी आपट सेवायत होते हैं वो उस कुएँ से पानी निकाल कर लाते हैं ताकि ये पन्ना बन सके और तीनों देवी देवताओं के रथ पर ये पन्ना बनता है और इसके लिए नौ मिट्टी के हांडी की ज़रूरत होती है। हर रथ में एक बड़ा हांडी और दो छोटे छोटे हांडी होते हैं। पानिया पटो सेवा तो पानी मतलब जल देते हैं और पालिया महासुहार इस पन्ने को प्रस्तुत करते हैं। इसमें नौ तरह के द्रव्य दिए जाते हैं, जैसे कि दूध, मलाई, छेना, छाची अर्थात शर्करा, श्री कर्पूर, जायफल, काली मिर्च, पानी और इसमें दिया जाता है केला। तो ये नौ द्रव्य दिए जाकर ये पन्ना बनता है। और अधर पन्ना बनाने के लिए जो भी सामग्री लगती है, चाहे वो कच्चे हांडी हो या फिर जो भी दूध, मलाई, केला, चीनी, काली मिर्च, जो भी मसाले हैं, द्रव्य हैं, वो सब राघव दास मठ, बड़ो ओडिया मठ और श्री मंदिर प्रशासन संयुक्त रूप से प्रोवाइड कराते हैं। तीनों जगह से सारी सामग्रियां आती हैं। जब ये पन्ना बन जाता है और भगवान जी के पास इसको भोग लगाया जाता है, ये पंचोपचार पूजा में भोग लगाया जाता है। तीनों रथों पर पूजा पंडा सेवा इसको पंचोपचार में भोग लगाते हैं और उसके बाद ये तीनों रथों पर जो नौ हांडियाँ होती हैं उसको तोड़ दिया जाता है और इसके बाद ये पन्ना पूरे रथ पर फैल जाता है, जिसमें जो भी पार्श्व देवी देवताएं होती हैं, मुनि, ऋषि, नर, किन्नर, यक्ष, घोड़े और रथ की जो सारथी हैं, तीनों रथ की जो तीनों सारथी हैं और घोड़े हैं, सबके ऊपर ये पन्ना जाके गिरता है और सब इस पन्ने को पाकर तृप्त होते हैं और तृप्त होकर इस धरा को छोड़ के जाते हैं, जहाँ पर जिसका धाम है वहाँ पर वापस चले जाते हैं शांति से, ताकि अगले साल वो वापस से फिर आ सकें। तो ये थी अधर पन्ना की मुख्य कारण कि क्यों अधर पन्ना दिया जाता है। और साधारण मनुष्य जो भक्त है उसको ये पाने की विधि नहीं है, नियम नहीं है कि वो इस पन्ने को पाए, लेकिन जगन्नाथ जी के प्रति भक्ति है, लोग उसको भी खा लेते हैं, उसको भी पा लेते हैं, लेकिन वो नियम नहीं है। तो ये थी छोटी सी जानकारी अधर पन्ना की नीति के ऊपर। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।